नमस्कार। सामान्य विज्ञान के प्रश्न श्रृंखला में एक बार फिर से मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आइए शुरू करते हैं। आज की श्रृंखला का पहला प्रश्न है, जल के अंदर वायु का बुलबुला व्यवहार करता है। ये जल हो गया, इसके अंदर अगर वायु का बुलबुला है तो किस प्रकार का व्यवहार करेगा, किस प्रकार का गुण प्रदर्शित करेगा? तो सबसे पहले मैं आपको राइट आंसर बता दूँ इसका, अपसारी लेंस के जैसा। अपसारी लेंस की प्रवृत्ति होती है जो फैलाता है प्रकाश को, ठीक है। तो इस प्रश्न के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देख लीजिए, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए, व्यक्ति की ऊंचाई का ठीक आधा होना चाहिए। तो बी आपका हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं सभी के सभी क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, फिर से इनके पूछे जाने की पूरी संभावना है। बहुत महत्वपूर्ण सारे प्रश्न शामिल किए गए हैं, तो बिल्कुल आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और प्लेलिस्ट में जाकर के पीछे की पड़ी वीडियो भी आप देख सकते हैं। साथ ही आगे की वीडियो के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है। साथ ही वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है। समतल दर्पण है, वक्रता त्रिज्या क्या होती है आप सभी जानते हैं, ठीक है। ये जिस गोलाकार कांच को काट करके बनाया होगा उसका जो केंद्र होता है वही उसका केंद्र होता है, सी होता है, और वक्रता त्रिज्या इसकी ये जो दूरी होती है त्रिज्या होती है, तो ये आपका उस दर्पण के लिए वक्रता त्रिज्या हो जाएगी और इसकी आधी दूरी को हम बोलते हैं फोकस दूरी। तो ये जो भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल आप इनको समझते चलिए, क्योंकि ये जो होता है इसके लिए अगर आप ध्यान से देखें तो इसको हम मान सकते हैं कि ये अनंत पे कहीं पे मिलेगा, इसके जो दोनों सिराए हैं। तो इसी तरह से आप मान सकते हैं कि इसकी जो त्रिज्या भी होगी वो अनंत होगी, पता नहीं कहाँ पे मिलेंगे कितना, तो त्रिज्या इसकी अनंत होगी। बिल्कुल आपका सी आपका होगा राइट आंसर। अगला प्रश्न देख लीजिए, डेढ़ मीटर लंबे व्यक्ति को अपना संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए आवश्यक दर्पण की न्यूनतम लंबाई होगी। तो अभी हमने देख लिया ये क्वेश्चन कि दर्पण की लंबाई ठीक उस व्यक्ति की ऊंचाई की आधी होनी चाहिए, यानी पॉइंट सेवन फाइव मीटर होगा। सी आपका होगा, ए आपका होगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है, दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए किस प्रकार के लेंस या दर्पण को काम में लेते हैं, आपको ये बताना है।
तो दूरदृष्टि के निवारण के लिए जहाँ पे क्या होता है, निकट की वस्तुएँ स्पष्ट नहीं दिखाई देती हैं, दूर की तो दिखाई देती हैं लेकिन स्पष्ट की दिखाई नहीं देती है। तो इस प्रकार के दोष के निवारण के लिए चश्मे में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, उत्तल लेंस का, ठीक है। और अगर निकट दृष्टि दोष होगा तो वहाँ पर अवतल प्रकार का प्रयोग करेंगे। अगला देख लीजिए प्रश्न, और जिनको दोनों तरह की समस्या होगी तो उनके लिए क्या करते हैं, बायोफोकल लेंस का प्रयोग करते हैं, ये भी आप जानते रहिए। अगला प्रश्न है आपका, दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? तो इसमें क्या होता है, व्यक्ति दूर के पिंडों को देख सकता है, ठीक है, नज़दीक को देखने में दिक्कत होती है। लेंस का नाभ्यांतर अधिक हो जाता है, यानी जो प्रतिबिंब होता है रेटिना के पीछे बनने लग जाता है, ये कथन भी सही है आपका। अगला है, निकट से पिंडों का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे फोकस होता है, बिल्कुल सही कथन है। अगला है, इस दोष को ठीक करने के लिए अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है। तो इस दोष को दूर करने के लिए अवतल का नहीं बल्कि उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से आपका ये वाला कथन गलत है, तो इस प्रश्न के हिसाब से आपका डी होगा राइट विकल्प। अगला प्रश्न देख लीजिए, निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा लेंस उपयोग में लाया जाता है? तो थोड़ा सा नाम आप पढ़ लेंगे ध्यान से, तो विकल्प आपको इस तरह से भी मिल सकता है, अवतल या फिर उसी का अन्य नाम है अपसारी, या फिर उसी का एक अन्य नाम है नतोदर, या उसी को हम बोलते हैं अंग्रेजी में कॉनकेव लेंस। फिर से सुन लीजिए आप, मैं लिख भी दे रहा हूँ। अवतल बोल सकते हैं इसको आप, या फिर इसी को आप बोल सकते हैं अपसारी, या फिर इसी को आप बोल सकते हैं नतोदर, या फिर कॉनकेव लेंस। तो चार नाम हो गया, ठीक है, ये नाम बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। ऐसे ही अगर उत्तल होता तो उत्तल को हम अभिसारी भी बोलते हैं, उत्तल को हम कॉन्वेक्स बोलते हैं, और उत्तल को हम उन्नतोदर भी बोलते हैं। तो मैं आपको जो भी चीज़ें बता रहा हूँ बिल्कुल आप इनको नोट डाउन करते चलेंगे। यहीं पे मैं बता दूं आपको, वर्तुलाकार या सिलेंड्रिकल लेंस का प्रयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर कि क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर में से क्षैतिज को देखने में दिक्कत होती है, ठीक है, ये अलग प्रकार का ये दोष होता है। और जहाँ पर निकट और दूरदृष्टि दोनों होते हैं वहाँ पर बायोफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है, और जहाँ पर दूरदृष्टि दोष होगा वहाँ पर उन्नतोदर या फिर कॉन्वेक्स या फिर अभिसारी या फिर उत्तल लेंस का प्रयोग करेंगे। तो आशा करता हूँ आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा, ये जानकारी आपको अच्छी लग रही होंगी। अगला प्रश्न देख लीजिए, निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जा सकता है। तो बिल्कुल पिछले प्रश्न की तरह है आपका अवतल लेंस का प्रयोग करके, या फिर नतोदर या फिर कॉनकेव या फिर अपसारी लेंस भी इसको बोलते हैं। बी आपका राइट आंसर हो गया। ये देख लीजिए मायोपिया, इसको बोलते हैं निकट दृष्टि दोष भी।
को ठीक किया जाता है तो अवतल दर्पण से, ठीक है, बिल्कुल आपका हो जाएगा बी आपका राइट आंसर हो गया, गलत हो गया ना, अवतल लेंस होता है, ठीक है, अवतल दर्पण ना अवतल लेंस। अगर आपका अवतल लेंस ऑप्शन में हो और अवतल दर्पण भी हो तो उस अवस्था में आप अवतल लेंस को टिक करिएगा, बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखिए आप। अगर अवतल लेंस ऑप्शन में ना होता तब आप अवतल दर्पण टिक करते। फिर से आप इसको ध्यान दे लीजिए बिल्कुल। तो जितने भी नए जुड़े हैं आप सभी लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। कोई भी सुझाव होगा तो आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। अगला देख लीजिए, निकट दृष्टि दोष की रोग मुक्ति होती है। तो देख लीजिए प्रश्न को घुमा करके कितनी बार पूछा गया है, तो बिल्कुल आगे भी इन प्रश्नों को किसी न किसी प्रारूप में पूछे जाने की पूरी संभावना होगी। बिल्कुल आपका बी आपका होगा राइट आंसर। अगला प्रश्न है आपका, जब एक व्यक्ति तीव्र प्रकाश क्षेत्र से अंधेरे कमरे में प्रवेश करता है तो उसे कुछ समय के लिए स्पष्ट दिखाई नहीं देता है, बाद में धीरे धीरे उसे चीज़ें दिखाई देने लगती हैं, इसका कारण है। तो यहाँ पे आपका डी होगा बिल्कुल राइट आंसर, कि आंखों का अंधेरे के प्रति कुछ समय में अनुकूलित होना। अगला देख लीजिए, पढ़ने में काम आने वाले ग्लासेस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं? तो उत्तल प्रकार के लेंस से बनते हैं, जो पढ़ने के लिए काम में आता है, छोटी वस्तु को बड़ा करके देखना होता है। अगला देख लीजिए, आंख में संकेंद्रण होता है। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं यहीं पर, थोड़ा सा आप देख लीजिए, उत्तल या फिर इसी को हम बोल सकते हैं अभिसारी, या फिर इसी को बोल सकते हैं उन्नतोदर, या फिर इसी को बोल सकते हैं कॉन्वेक्स। ये क्या होता है? कन्वर्जिंग लेंस होते हैं, यानी प्रकाश पुंज को एक जगह पे केंद्रित करते हैं, ठीक है। वहीं पर जो अवतल होता है ये फैलाते हैं प्रकाश को, इसलिए इस अवतल दर्पण या अवतल लेंस का नाम अभिसा अपसारी भी होता है, और उत्तल का एक अन्य नाम अभिसारी भी होता है, अभिसार करते हैं, प्रकाश पुंज को एक जगह पे केंद्रित करते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आपका 111 प्रश्न के लिए ए, कि लेंस की उत्तलता में परिवर्तन के द्वारा आंखों में संकेंद्रण होता है। जैसे कोई पुंज रेटिना पे केंद्रित ना हो रही हो, पीछे बन रही हो, तो आपने क्या किया, उत्तल लेंस का प्रयोग कर लिया, या अगर ये पहले बन जा रहा हो प्रतिबिंब, यानी पास की वस्तु देख पा रहे हैं लेकिन दूर की नहीं देख पा रहे हैं, तो वहाँ पर आप अवतल का प्रयोग कर लेंगे। तो लेंस की उत्तलता में यानी अवतल या फिर उत्तल का प्रयोग करके आंखों में संकेंद्रण होता है रेटिना पर। बिल्कुल आप प्रश्न को क्लियर करते चलेंगे, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न देख लीजिए, कौन सा एक सही नहीं है आपको ये बताना है। मृग तृष्णा एक प्रकाशिक भ्रम है जो प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन से उत्पन्न होता है। बिल्कुल मैंने पिछले वीडियो में काफ़ी विस्तार से समझाया था इसको। सर्च लाइट में अवतल दर्पण प्रयुक्त करते हैं, तो बिल्कुल आपका राइट आंसर है।
अगला है आपका, गर्मी में सामान्यतः सफ़ेद या हल्के रंग वाले गाढ़े रंग के कपड़ों की तुलना में वरीय माने जाते हैं। तो सफ़ेद रंग का कपड़ा प्रकाश का अच्छा परावर्तक होता है, तो बिल्कुल आपका सही आंसर है। डी आपका है एक छोटे छिद्र वाला उत्तल दर्पण डॉक्टर द्वारा रोगियों के कान, नाक या गले की जांच के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो उत्तल नहीं होता है बल्कि अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। तो इस प्रश्न के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न देखिए और आज की श्रृंखला का अंतिम प्रश्न है, खोज बत्ती में दर्पण जो प्रयुक्त होता है, तो खोज बत्ती में क्या होगा, पुंज को एक जगह केंद्रित होना चाहिए, अभिसारी, या फिर इसी को बोलते हैं हम नतोदर दर्पण, ठीक है। तो ये रहा आज की श्रृंखला के महत्वपूर्ण प्रश्न। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक आप सभी अपना ध्यान रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।